Hello friends, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल IndoLogus में। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आईसीसी से रिलेटेड उन सभी के बारे में, क्योंकि देखो SSC gd का भी एग्जाम चल रहा है एंड SSC gd के एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा स्पोर्ट्स से प्रश्न पूछे जा रहे हैं एंड खेल से रिलेटेड प्रश्न अगर पूछे जा रहे हैं तो आईसीसी जो है काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है किसी भी एग्जाम के लिए। एंड आईसीसी से अभी तक देखो दो तीन प्रश्न आ चुके हैं, जैसे कि कल या परसों पूछा गया था कि 2019 विश्व कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन बने थे, 2019 विश्व कप की विजेता टीम कौन सी रही थी। ये दो प्रश्न आ चुके हैं, आगे भी इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। तो ये जो वीडियो है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड हाँ, 2020 से current affairs बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं SSC gd में, जो भी प्रश्न आ रहे हैं 2020 से आ रहे हैं। एंड आईपीएल 2020 के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हमारे चैनल पे, जिसे लगभग 10,000 लोगों ने देख लिया है। तो उस वीडियो को आप जरूर देख कर जाइए, क्योंकि आईपीएल 2020 से भी बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछा जा रहा है। तो आइए आज इस वीडियो में हम देख लेते हैं आईसीसी से रिलेटेड प्रश्न। एंड हाँ, खिलाड़ी के भी नाम आपको याद रखने हैं, खिलाड़ी से रिलेटेड प्रश्न पूछा जा रहा है, खिलाड़ी का नाम दिया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि यह किस खेल से संबंधित है, इस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो देखो पहला प्रश्न है, आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये प्रश्न कल या परसों पूछा जा चुका है। तो इस खिताब को जीता था इंग्लैंड ने, आप सभी को पता होगा इंग्लैंड ने 2019 का आईसीसी वर्ल्ड कप जीता था। यहाँ पे देखो वर्ल्ड कप की बात हो रही है, वनडे वर्ल्ड कप जो 50 ओवर का होता है, 50 ओवर का, उसकी बात हो रही है। टी ट्वेंटी तो अभी समाप्त हुआ है जिसे ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, लेकिन यहाँ पे 50 ओवर वाले जो वनडे होता है उसकी वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं हम। बात करें यहीं पे तो फाइनल में कौन सी टीम हारी थी इंग्लैंड से? तो फाइनल में देखो इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हराया था, आप सभी को याद होगा। एंड बात करें तो यह इंग्लैंड का पहला टाइटल था T20 world cup में, नहीं सॉरी यार टी ट्वेंटी नहीं होगा, वर्ल्ड कप का पहला टाइटल था ये इंग्लैंड का। एंड बात करें रनर अप टीम की तो वो रही थी न्यूजीलैंड। तो याद रख लेना यह पहला खिताब था इंग्लैंड का, इससे पहले कभी भी इंग्लैंड ने वर्ल्ड कप नहीं जीता था, पहली बार जीता 2019 का वर्ल्ड कप। आगे देख लेते हैं, देखो यहाँ पे 2021 का ICC T20 world cup जो समाप्त हुआ उससे रिलेटेड प्रश्न है कि ICC T20 world cup 2021 का खिताब किस टीम ने जीता है। पिछले प्रश्न में हमने देखा 2019 का वर्ल्ड कप जो 50 ओवर वाला है वो, यहाँ पे देखो 20 ओवर का जो T20 world cup होता है उसकी बात कर रहे हैं हम। यहाँ पर इस खिताब को जीत लिया है ऑस्ट्रेलिया ने, याद रखना। एंड ऑस्ट्रेलिया का यह पहला खिताब था T20 world cup में। वनडे वर्ल्ड कप की बात करें जो 50 ओवर का होता है, वहाँ पे टोटल ऑस्ट्रेलिया ने 5 बार वर्ल्ड कप जीता है, लेकिन T20 world cup में आज तक ऑस्ट्रेलिया ने नहीं जीता था। लेकिन 2021 का जो इन्होंने खिताब जीत लिया है, इनका पहला खिताब है। एंड यहाँ पे फिर से रनर अप रही है न्यूजीलैंड। तो 2019 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप था वहाँ भी रनर अप रही थी न्यूजीलैंड ही। एंड 2021 का जो T20 world cup था उसके फाइनल में भी न्यूजीलैंड ही हारी थी। ठीक है, आगे देखते हैं।
आगे पे हम जान लेते हैं ICC T twenty world cup 2021 के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको। विनर की बात करें तो वो रही है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पहला खिताब था T20 world cup में। रनर अप टीम रही New Zealand. Player of the match, final match की मैं बात कर रहा हूँ, जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच फाइनल मैच हुआ T20 world cup 2021 का, उसमें मैन ऑफ द मैच कौन बने तो वो रहे मिचेल मार्श, ये ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर हैं। प्लेयर ऑफ द सीरीज मतलब पूरे टूर्नामेंट में प्लेयर ऑफ द सीरीज मतलब सबसे अच्छा प्रदर्शन किस खिलाड़ी ने किया, तो वो रहे डेविड वार्नर एंड यह ऑस्ट्रेलिया के हैं। मोस्ट रन्स यानी सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए, वो बनाए पाकिस्तान के बाबर आजम ने। सबसे ज़्यादा विकेट्स किसने लिए, तो वो लिए हैं वानिंदु हसरंगा ने, जो कि श्रीलंका के स्पिन गेंदबाज हैं, याद रख लेना। कैश प्राइज विनर यानी जो भी टीम चैंपियन बनेगी उसे कितना का कैश प्राइज दिया जाएगा, तो इन्हें 12 करोड़ दिया गया है, याद रख सकते हो आप। रनर अप टीम जो हारी है यानी न्यूजीलैंड को यहाँ पे मिला है 6 करोड़। एंड यहीं पे हम रिवाइज कर लेते हैं। देखो जो, जो 2020 का ICC women's T twenty world cup हुआ था उसे भी ऑस्ट्रेलिया की महिलाओं ने जीता था। तो 2021 का T20 world cup पुरुष की बात करें तो भी ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। 2020 के महिलाओं की अगर हम बात करें उस, उस टी ट्वेंटी मतलब जो महिलाएं खेली हैं T20 world cup 2020 का, उसमें भी ऑस्ट्रेलिया की महिलाओं ने ही जीता है, तो याद रखना है दोनों को। आगे देख लेते हैं, यहाँ पे देखो विनर्स जो अभी तक T20 world cup में विनर्स रहे वो, तो सबसे पहली बार आप सभी को पता होगा 2007 में T20 world cup खेला गया था, साउथ अफ्रीका में आयोजन हुआ था उसका। एंड पहला जो T20 world cup हुआ था उसे जीता था हमारे भारत ने पाकिस्तान को फाइनल में हराकर। याद रखना, ये पूछा जाता है कि भारत ने किस टीम को हराकर पहला T20 world cup जीता था, तो पाकिस्तान को हराया था हमने फाइनल में। 2009 का जो है विनर रहा था यहाँ पे पाकिस्तान, 2010 में रहा चैंपियन इंग्लैंड, 2012 में रहा वेस्ट इंडीज एंड 2014 में रहा श्रीलंका, 2016 में वेस्ट इंडीज एंड उसके बाद जो देखो अभी 2021 का आयोजित हुआ है जिसे किसने जीता, ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, याद रखना। एंड हाँ, यहाँ पे देख सकते हो एक और फैक्ट है, दो बार वेस्ट इंडीज जीत चुका है T20 world cup, तो ये भी याद रख लेना। पूछा जाएगा कि कौ-, किस देश ने T20 world cup का दो बार खिताब जीता है, तो आपका उत्तर होगा वेस्ट इंडीज। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे देखो ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है SSC gd के एग्जाम में कि वर्ष 2020 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी के अध्यक्ष कौन बने हैं। तो आईसीसी के वर्तमान में अध्यक्ष जो हैं ग्रेग बार्कले, यही 2020 में आईसीसी के अध्यक्ष बने थे, तो ग्रेग बार्कले का नाम जरूर याद रखिए। आगे हम जान लेंगे आईसीसी के बारे में भी। एंड सौरव गांगुली का तो आपको पता ही होगा, ये करंट में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। आगे देखो यहाँ पर हम बात करें आईसीसी की, तो आईसीसी का आप यहाँ पे याद रख सकते हो फॉर्मेशन कब हुआ था इसका स्थापना, 15 जून 1909 में इसका स्थापना हुआ था। एंड हेडक्वार्टर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेडक्वार्टर कहाँ पर है, यूएई के दुबई शहर में। मेंबरशिप एंड टोटल कितने मेंबर हैं आईसीसी के, तो वह 104।
चेयरमैन है ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड से हैं, एंड सीईओ जो हाल ही में बने हैं नए वो है जियोफ एलार्डिस, याद रख लेना जियोफ एलार्डिस जो हैं यह ऑस्ट्रेलिया के हैं एंड करेंट में सीईओ हैं आईसीसी के। डिप्यूटी चेयरमैन की बात करें तो है इमरान ख्वाजा जो कि सिंगापुर से हैं। मोटो की बात करें आईसीसी का तो वो है क्रिकेट फॉर गुड, तो याद रख लेना। एंड आज जो ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड के हैं ये भी आपको याद रखना है। इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है कि आईसीसी का जो वर्तमान में अध्यक्ष है वह किस देश से हैं, तो न्यूजीलैंड से हैं। एंड जो सीईओ बने हैं जियोफ एलार्डिस, यह कहाँ के हैं, ऑस्ट्रेलिया के हैं। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर तो देखो प्रश्न पूछा जा रहा है, who became the player of the tournament in the year 2019 cricket world cup. वर्ष 2019 Cricket World Cup में जो 50 ओवर का Cricket World Cup हुआ था उसकी बात कर रहे हैं, उसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन बने थे, तो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट बने थे केन विलियमसन, याद रख लेना यहाँ पे सही उत्तर होगा केन विलियमसन। एंड जो फाइनल मैच खेला गया था न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच, वहां पर फाइनल मैच में प्लेयर ऑफ द मैच कौन रहे थे, वो रहे थे बेन स्टोक्स जो कि इंग्लैंड के ऑलराउंडर है। तो आपको याद रखना है कि tournament player of the tournament पूछा जा रहा है या फिर प्लेयर ऑफ द मैच पूछा जा रहा है फाइनल मैच का, इसमें आपको याद रखना है प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट पूछे तो केन विलियमसन बताना है, फाइनल मैच का प्लेयर ऑफ द मैच पूछे तो बेन स्टोक्स बताना है। यहीं पे हम देख लेते हैं 2019 वर्ल्ड कप के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। तो देखो यह होस्ट किया गया था कब, 30 मई 2019 से लेकर 14 जुलाई 2019 तक, याद रख लेना। एंड वर्ल्ड कप की हम बात करें तो यह बारहवां एडिशन था। एंड जो 50 ओवर का अगला वर्ल्ड कप होगा 2023 में, वो कहाँ पर होगा, वो हमारे भारत में होगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। होस्ट कंट्री की बात करें 2019 वर्ल्ड कप की तो दो देशों ने मिलकर होस्ट किया, इंग्लैंड एंड वेल्स ने। चैंपियंस की बात करें तो इंग्लैंड रहा है एंड इंग्लैंड का यह पहला टाइटल था। रनर अप टीम रही है न्यूजीलैंड। पार्टिसिपेंट्स की बात करें तो टोटल जो है 10 टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, टोटल 48 मैच खेले गए। प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे केन विलियमसन यानी न्यूजीलैंड के कप्तान। सबसे ज़्यादा रन बनाए थे हमारे भारत के रोहित शर्मा ने, इन्होंने 648 रन बनाया था। एंड इसी वर्ल्ड कप में रोहित शर्मा ने 5 शतक लगाए थे, तो एक वर्ल्ड कप में 5 शतक लगाने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी बने रोहित शर्मा, ये भी आपको याद रखना है। एंड सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे मिचेल स्टार्क ने जो कि ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं। यहाँ पे देखिए यह है इंग्लैंड के कप्तान जिन्होंने कप्तानी की है। यहाँ पे जो आईसीसी का जो वर्ल्ड कप हुआ था 2019 में, वहाँ पे अगर आपसे पूछा है कि इंग्लैंड के कप्तान कौन थे तो वह है ओएन मॉर्गन। एंड बात करें न्यूजीलैंड के कप्तान की तो वह है केन विलियमसन, याद रखना है आपको। आगे यहाँ पे देख लो लिस्ट है एक जो भी अभी तक वर्ल्ड कप जीत चुके हैं टीम, 50 ओवर्स वाले की बात कर रहा हूँ। तो देखो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बार खिताब जीता है ऑस्ट्रेलिया ने, याद रखना। अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व कप सबसे ज़्यादा बार किस टीम ने जीता है, अगर टी ट्वेंटी का पूछा जाए तो वेस्ट इंडीज बताना है। 50 ओवरों का वर्ल्ड कप की बात करें तो आपको ऑस्ट्रेलिया बताना है। ऑस्ट्रेलिया अभी तक 5 बार वर्ल्ड कप जीत चुका है 50 ओवर वाला।
यहाँ पे देखो 2015 में ऑस्ट्रेलिया विनर रहा है, यहाँ पे देखो विनर है, यह रनर अप टीम। एंड बात करें 2007, 3, 1999, ये तीनों देखो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। एंड 1987 ऑस्ट्रेलिया नहीं जीता है। अपने भारत की बात करें तो भारत दो बार जीत चुका है, उन्नीस सौ तिरासी में एंड 2011 में, दोनों बार इंडिया ने जीता है। एक बार तो उन्नीस सौ तिरासी वाले ने वाले में फाइनल में वेस्ट इंडीज़ को हमने हराया था। एंड 2011 का जो वर्ल्ड कप हुआ था, जो फाइनल मैच खेला गया था वानखेड़े स्टेडियम में मुंबई के, वहाँ पे हमने श्रीलंका को फाइनल में हराया था। आगे देखो यहाँ पे हम देखो आईसीसी जो है तीन तरह के पुरस्कार देती है खिलाड़ियों को। एक तो इनका होता है डिकेड अवार्ड। डिकेड अवार्ड जो होता है ना, जो बेहतर जो बेहतर प्रदर्शन करते हैं दस सालों में, पिछले दस सालों में जो भी खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करता है उसे डिकेड अवार्ड दिया जाता है। एक यह अवार्ड देती है ईयर का, मतलब पूरे साल में किस खिलाड़ी ने सबसे ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया है उसके लिए ईयर का अवार्ड होता है। एंड आईसीसी का एक month of the month of the जो है ICC month of the player award भी आया है कि एक महीने में सबसे बेहतरीन प्रदर्शन किस खिलाड़ी ने किए हैं। तो तीन तरह के पुरस्कार देता है ये, डिकेड का यानी दस सालों के लिए, एक साल के लिए और फिर एक महीने के लिए भी। तो तीनों को हम बारी बारी से देख लेंगे। पहले यहाँ पे देखो डिकेड अवार्ड की बात हो रही है जो कि मेल को दिया गया है, फीमेल वाला आगे देखेंगे। विराट कोहली को ICC male cricketer of the decade यानी पिछले दस वर्षों का male cricketer of the decade किसे यहाँ पे अनाउंस किया है आईसीसी ने, विराट कोहली को। एंड इन्हें जो अवार्ड दिया गया उस अवार्ड का नाम है सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड, याद रख लेना। स्टीव स्मिथ को ICC men's test cricketer of the decade घोषित किया गया है। विराट कोहली की बात करें तो ICC men's ODI cricketer of the decade की डिकेड घोषित किया गया है। राशिद खान को ICC men's T twenty international cricketer of the decade घोषित किया गया है। बात करें काइल कॉइटजर के तो इन्हें ICC men's associate cricketer of the decade घोषित किया गया है। एंड यहीं पे बात करें काइल कोइटजर जो है ये स्कॉटलैंड के हैं, ये आपको याद रखना है। बात करें एम एस धोनी की तो देखो एम एस धोनी को ICC spirit of cricket award of the decade दिया गया था। ये प्रश्न बहुत बार पूछा भी जा चुका है कि ICC spirit of cricket award of the decade किसे मिला है, तो मिला है महेंद्र सिंह धोनी को, तो इसे जरूर याद रखना है। आगे देख लेते हैं फीमेल्स को जो अवार्ड दिए गए हैं। एलिस पेरी का नाम जरूर याद रखिए, तीनों अवार्ड यही इन्हीं को मिला है। पहले तो देख लो ICC female cricketer of the decade award Ellyse Perry को, एंड इन्हें अवार्ड दिया गया है Rachael Heyhoe Flint award. Ellyse Perry को ICC women's ODI cricketer of the decade भी घोषित किया गया है। एंड साथ में एलिस पेरी को ICC women's T twenty international cricketer of the decade घोषित किया गया है। एलिस पेरी किस देश की हैं? ऑस्ट्रेलिया के, यह एक ऑलराउंडर हैं, याद रखना। यहाँ पे देखो कैथरीन ब्राइस हैं जो कि ICC women's associate cricketer of the decade घोषित की गई हैं, तो इनका भी नाम याद रखना है।
आगे यहाँ पे देखो ये ईयर ईयर वाला अवार्ड है, यानी 2019 में जो भी खिलाड़ी अच्छे प्रदर्शन करेंगे उन्हें 2020 में सम्मानित किया जाएगा। 2020 पूरे साल में जो भी खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करेगा उसे 2021 में सम्मानित किया जाएगा। तो यह है ICC awards of the year 2020 and यह मेल के लिए है सिर्फ, आगे वाला फीमेल को भी मिलता है, ऐसा नहीं कि मेल को ही मिलता है, सिर्फ फीमेल को ही मिलता है, वो आगे देखेंगे। तो बात करें पहले मेल की, तो ICC men's cricketer of the year 2019 किसे घोषित किया गया? यह है इंग्लैंड के allrounder Ben Stokes. ICC men's ODI player of the year 2019 वो बने रोहित शर्मा। पैट कमिंस को ICC men's test player of the year घोषित किया गया है 2019 के लिए। एंड पैट कमिंस आपको पता होगा ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं। दीपक चाहर को ICC 2020 international performance of the year 2019 घोषित किया गया है। मार्नस लैबुशेन जो कि ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन हैं, इन्हें ICC men's emerging player of the year घोषित किया गया है। एंड काइल कॉइटचर जो है यह स्कॉटलैंड के हैं, इन्हें ICC associate player of the year घोषित किया गया है, याद रख सकते हैं। यहाँ पे मेनली आपको याद क्या रखना है, बेन स्टोक्स का याद रख लो जिन्हें ICC men's cricketer of the year award दिया गया है। फिर रोहित शर्मा का याद रख लो, men's ODI player of the year बने। पैट कमिंस का याद रख लो, दीपक चाहर का याद रख लो, ये लेबुशेन वाला भी पूछा जा सकता है, वैसे पूछने को तो कुछ भी पूछा जा सकता है। यहाँ पे फीमेल की देख लेते हैं, तो यहाँ पे देख लो फिर से एलिस पेरी दो अवार्ड ले गई हैं। ICC women's cricketer of the year 2019 and ICC women's ODI player of the year 2019, यह दोनों अवार्ड मिले हैं एलिस पेरी को। ये है एलिसा हेली जो मिचेल स्टार्क है ना, ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज, उनकी ये पत्नी है एलिसा हेली। तो इन्हें ICC T twenty international performance of the year 2019 घोषित किया गया है। एंड एक है चनिदा सथिरोंग, चनिदा जो है चनिदा सथुरोंग यह थाईलैंड की महिला खिलाड़ी हैं, इन्हें ICC women's emerging player of the year घोषित किया गया है, तो इनका भी नाम इंपॉर्टेंट है। अब आगे देखो मंथ वाला अवार्ड देखेंगे जो आईसीसी के द्वारा प्लेयर ऑफ द मंथ घोषित किया जाता है, यानी एक महीने में सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करने वाला कौन खिलाड़ी है वो, ये इस बार से ही आईसीसी ने याद स्टार्ट किया दो हज़ार इक्कीस से ही। तो सबसे पहले देखो जनवरी मंथ का मिला था, ये एक पुरुष खिलाड़ी को मिलता है, एक महिला खिलाड़ी को मिलता है, ठीक है। तो जनवरी मंथ में बात करें तो पुरुषों में ऋषभ पंत जो कि भारत के विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, एंड जनवरी महीने में ही महिलाओं में बात करें तो सबनी सबनीम इस्माइल को मिला है, यह साउथ अफ्रीका की तेज गेंदबाज है। फरवरी की बात करें तो रविचंद्रन अश्विन को मिला है पुरुषों में, महिलाओं में मिला है टेमी बैमोंट को जो कि इंग्लैंड के बैट्समैन हैं। मार्च की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार को मिला है पुरुषों में, एंड महिलाओं में मिला है साउथ अफ्रीका के बैट्समैन लीजे ली को। अप्रैल के महीने की बात करें तो यहाँ पे पुरुषों में मिला है बाबर आजम को player of the month award, and महिलाओं में बात करें तो एलिसा हेली को मिला है। मई मंथ की बात करें तो मुशफिकुर रहीम को मिला है पुरुषों में, एंड महिलाओं में मिला है कैथरीन ब्राइस को।
जून की बात करें तो डेविन कॉनवे को मिला है पुरुषों में एंड महिलाओं में मिला है सोफी एक्लेस्टोन को। यहाँ पे जुलाई में देखो मिला है ICC player of the month award Shakib Al Hasan को। तो महिलाओं का चलो आप लिख कर बता दो कमेंट बॉक्स में कि जुलाई महीने के लिए महिलाओं में किसे ICC women's player of the month award दिया गया, आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। आगे आपके लिए एक प्रश्न है, इस प्रश्न का उत्तर जरूर देना कमेंट बॉक्स में। पूछा जा रहा है आपसे कि पहली महिला, पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया का जो वुमेन्स बिग बैश लीग होता है उसमें शतक लगाया है। तो आपको बताना है वो पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के वुमेन्स बिग बैश लीग में शतक लगाया है। आपके ऑप्शन है शेफाली वर्मा, स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर या फिर दीप्ति शर्मा। तो इसका उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। एंड हाँ, जो आईपीएल 2020 वाला वीडियो है उसे जरूर देख कर जाइएगा, आगे आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो। So thank you for watching, thank you so much.